नमस्कार, आप सभी का againstcorruption के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा किए गए भ्रष्टाचार का खुलासा होता है एवं इस कारण आवेदक एवं rti कार्यकर्ता को किसी भी तरह की क्षति पहुंचाने का कार्य किया जाता है या भ्रष्टाचार को उजागर करने के कारण उसके जान माल की क्षति की संभावना बनी रहती है, तो लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ सूचनात्मक आवेदन धारा 39 Crpc के तहत अपने नज़दीकी न्यायालय में किस प्रकार दर्ज करवाएंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबा लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे, उपयोगी लगेगा तो एक दूसरे अपने अपने ग्रुप में अवश्य शेयर करें। तो चलिए हम लोग जानेंगे किस प्रकार हम लोग सूचनात्मक आवेदन लिख सकते हैं। सबसे अधिकांश गड़बड़ी पुलिस विभाग के PIO द्वारा की जाती है, इसलिए मैंने भी अधिकांश rti पुलिस विभाग के कार्यालय को ही लगाया करता हूँ, जिस कारण अनेक पुलिस पदाधिकारी के झूठे रिपोर्ट का खुलासा सूचना आयोग भी में भी मैं कर चुका हूँ, जिसके कारण सूचना आयोग के द्वारा भी दोषी पर कार्रवाई करने का आदेश पारित हो चुका है। लेकिन इसके बावजूद पुलिस अधीक्षक द्वारा उचित कार्रवाई नहीं की जा रही है एवं मेरे प्रतिपक्षीगण से पुलिस के द्वारा मिलीभगत से मेरी ही क्षति की संभावना हमेशा बनी रहती है। यहाँ तक कि मेरे जान माल की क्षति की भी संभावना है। इस कारण मैंने यहाँ अपने न्यायालय में भागलपुर न्यायालय सिविल कोर्ट में श्रीमान मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी भागलपुर के समक्ष सूचनात्मक आवेदन धारा 39 Crpc के तहत दर्ज करवाया है, जिसका मैंने प्रमाणित प्रतिलिपि निकलवा लिया है। आप लोगों को भी इस तरह की अगर संभावना हो तो आप लोग भी इस तरह आवेदन लिखकर टाइप करवा लें और यदि संभव हो तो अधिवक्ता के माध्यम से भी दे सकते हैं, या नहीं तो जिनका अक्षर साफ साफ हो, सुंदर हो, तो वो अपना सादे कागज़ पर लिखकर खुद भी अपना आवेदन दर्ज करवा सकते हैं। क्योंकि भारतीय संविधान में लिखा गया है कि खुद का वाद केस खुद अपने से आप अपना पक्ष रख सकते हैं, चाहे आपको किसी भी तरह का लाइसेंस हो या ना हो। तो मैंने भी यह सूचनात्मक आवेदन दर्ज करवाया है। तो आप लोग यहाँ अपना नाम पूरा पता लिख देंगे, जो सूचना देते देना चाहते हैं या प्रार्थी जो हैं वो अपना नाम पूरा बनाम में जितने भी लोक सेवक हैं, लोक सूचना पदाधिकारी हैं, उनका नाम दे देंगे। मैंने यहाँ अनेक लोक सूचना पदाधिकारी का नाम दिया है जिसके खिलाफ झूठे रिपोर्ट का खुलासा हुआ है। मैंने इन सभी के खिलाफ सूचनात्मक आवेदन दिया है। तो इसमें पहला है रामनिवास चौधरी, पूर्व रतवारा ओपी प्रभारी, आलमनगर मधेपुरा। दूसरा है प्रेमनाथ शर्मा, पूर्व पुलिस अवर निरीक्षक, रतवारा ओपी, आलमनगर मधेपुरा। इसी प्रकार करके जितने भी लोक सेवक हैं, जितने भी लोक सूचना पदाधिकारी PIO हैं, उसके खिलाफ मैंने एक सूचनात्मक आवेदन दिया है। तो इसमें आप लोग भी जिनके खिलाफ सूचनात्मक आवेदन दे सकते हैं उनको यहाँ लिख देंगे। उसके बाद लोक सेवक सह लोक सूचना पदाधिकारी प्रतिवादीगण लिख देंगे। अब सूचना आवेदन तरफ से प्रार्थी या सूचक दाखिल कर सादर निवेदन करता है कि पहला, प्रार्थी या सूचक दिव्यांग, कमजोर, गरीब, शांतिप्रिय सामाजिक कार्यकर्ता, rti कार्यकर्ता के रूप में भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने वाला है, विधि व्यवस्था को मानने वाला भारतीय है। दूसरा, प्रतिवादीगण लोक सेवक सह लोक सूचना पदाधिकारी भ्रष्टाचार के कारण पक्षपात करने वाले भ्रष्ट पदाधिकारी हैं, जो ससमय वांछित सूचना प्रदान नहीं करते एवं ससमय सही ढंग से काम न कर जनता को परेशान करते हैं। तीसरा, प्रतिवादी लोक सेवक सह लोक सूचना पदाधिकारी से प्रार्थी सूचक ने कई rti आवेदन लगाकर भ्रष्टाचार के कारण प्रतिवादी के सफ़ेद झूठा रिपोर्ट का खुलासा किया है। कई पर सूचना आयोग बिहार पटना द्वारा कार्रवाई का भी आदेश प्राप्त है। चौथा, कुछ प्रतिवादी लोक सेवक सह लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा मिलकर साजिश रचते हुए दिनांक बाईस तीन इक्कीस को मेरे प्रतिपक्षीगण प्रतिपक्षीगण कुछ का नाम मैंने यहाँ दिया है। आप लोगों को भी इस तरह की अगर आप लोगों के साथ कोई घटना होती है तो उन सभी का नाम दे देंगे। अपना जो भी हो पॉइंट टू पॉइंट लिखकर इस प्रकार आप एक सूचनात्मक आवेदन लिख सकते हैं, जिसके लिए आप पॉइंट टू पॉइंट अपना जितने भी पॉइंट में हो लिख लें। मैंने कुछ पॉइंटों में लिखा, इसका कुछ कुछ मुख्य बिंदु आप लोगों को मैंने सुनाया। इसमें आगे लिखा मैंने पाँच में सभी प्रतिपक्षीगण लोक सेवक सह लोक सूचना पदाधिकारी को मैंने rti लगाया था एवं भ्रष्टाचार के कारण सफ़ेद झूठे रिपोर्ट का खुलासा किया एवं कांड के कुछ अनुसंधान में भ्रष्टाचार के कारण कई गड़बड़ी का खुलासा हो चुका है। इस कारण सभी प्रतिपक्षीगण मेरे प्रतिवादीगण मेरे प्रतिपक्षीगण से मेरी हत्या की साजिश रचते आ रहे हैं एवं मुझसे बदला लेने की नीयत से एवं कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए मेरी हत्या भी कहीं भी करवा सकते हैं और पुनः मेरे परिवार के सदस्यों को झूठे मुकदमे में फंसाया जा सकता है। छठा, प्रतिवादी गण प्रतिपक्षीगण से मिलकर कुछ जो भी मेरे प्रतिपक्षीगण हैं उसका नाम मैंने यहाँ लिखा है है मिलकर मेरे परिवार की इज्जत आबरू संपत्ति एवं मेरे परिवार के जान माल की क्षति भी करवा सकते हैं। कई वर्णित पुलिस पदाधिकारी का अन्य प्रार्थी सूचक द्वारा भी अनुमंडल व्यवहार न्यायालय उदाकिशुनगंज के मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के समक्ष परिवाद संख्या इतना इतना भी दर्ज करवाया गया। इस प्रकार आप भी उनके खिलाफ जो भी आपको साक्ष्य हो उसके बारे में वर्णन करते हुए आप इस प्रकार सूचनात्मक आवेदन एक अपने संबंधित नज़दीकी कोर्ट में अवश्य दे दें। मैंने इस प्रकार पॉइंट टू पॉइंट दिया है। अंत में भी कुछ बिंदु लिख देंगे जो आप लोगों को उचित समझ में आए या जिनका साक्ष्य आप लोगों के समक्ष हो। मैंने अंतिम में लिखा, प्रतिपक्षीगण प्रार्थी सूचक को अकेला दिव्यांग एवं आर्थिक रूप से कमजोर और असहाय समझकर मेरे प्रतिपक्षीगण से मिलकर धमकाते रहते एवं पुनः झूठे मुकदमे में फंसा सकते हैं। इस कारण प्रार्थी सूचक का पूरा परिवार प्रतिपक्षीगण से भयभीत होकर अपना समय गुजार रहे हैं। इस कारण मेरे पूरे परिवार के जान माल की सुरक्षा प्रदान करने की कृपा की जाए, जिससे मैं अपने वाद की सुनवाई में अपना पक्ष निडर होकर रखने हेतु प्रस्तुत हो सकूं। अतः निवेदन पूर्वक कहना है कि प्रार्थी सूचक को आइंदा निर्देश हेतु एक आवश्यक कार्रवाई हेतु इसे अपने सरकारी सरिस्ते में दर्ज कर सुरक्षित रखी जाए। इसके लिए प्रार्थी सूचक का पूरा परिवार श्रीमान का आजीवन आभारी बना रहेगा। हस्ताक्षर अपना लिख देंगे पूरा। यह मैंने दर्ज करवाया था उन्नीस पाँच दो हज़ार बाईस को, जिसका सर्टिफाइड कॉपी मैं कल ही सात छः दो हज़ार बाईस को निकलवाया है, जो मुझे कल प्राप्त हुआ था। इसलिए आप लोगों को भी यदि किन्हीं लोक सेवक या किन्हीं लोक सूचना पदाधिकारी पर जान माल की क्षति की संभावना होती है तो उनके खिलाफ भी आप सूचनात्मक आवेदन अवश्य दाखिल कर दें। जय हिंद।